ताइम विद रुपा में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं मेति की सब्ची मेति सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है यह मैंने एक जुडी मेति लाई थी अच्छे से साफ किया उसको फिर दो चर पानी में दो चर बर मैंने उसको दो के लिया है ठीक है क्योंकि मिट्टी रहती है उसमें अच्छे से दोना है उसके बाद मैंने उसे काट लिया है और यहाँ पे छे साथ लसन काट के लिए मैंने और यह चार मिर्च है अभी यह कडाई गरम हो चुक है उसमे मैंने तीन चमच ऑइल डाल दिया है थोड़ा सा ऑइल हमेशे से थोड़ा ज्यादा डालना है क्योंकि जो हरी सबजी रहती है उसे थोड़ा सा ऑइल ज्यादा डालो तो अच्छी बनती है तब यह ऑइल गरम हो चुका है उसमें हमें डालना है दोनों मिर्च और लसन ये लसन जब तक ब्राउन नहीं हो जाता तब तक हमें इसे फ्राई करना है लाइट ब्राउन मतलब ये देखिए अभी लाइट ब्राउन हो चुका है ये फ्राय हो चुका है मिर्च और लसन अच्छा फ्राय होना चाहिए तभी टेस्ट उसकी सब्जी में उतरती है अभी जो सब्जी है हमें उसके उपर डालना है अभी सब्जी डालने के बाद धकन लगा देना है कुछ हिलाना नहीं कुछ नहीं एक पांच मिनिट हमें धकन लगा के रखना है दो मिनिट अब हमें इसे खोलना है दो से पांच मिन तक रखना है इसे थोड़ा साइसे सौफ हो जाती है फिर अब यह हिलाने के बाद उसमें नमक डालना है नमक डालने के बाद अभी वापस उस पर हमें डखकन रखना है जैसे नमक का पानी छोट जाएगा और उसमें वो सब्जी पक जाएगे अभी वापस दो से पांच मिन तक वापस हिला हिला कि इसको सूखा कर देना है अभी यह सब्जी सूख गई आप देखिए यह जो पानी आया था नमक का इसमें यह सब्जी तराबर बड़ तुग गई और फिर हिला के इसे डख के गैस बन कर देना है अभी इसमें अच्छे से ये मिक्स होना चाहिए अभी देखिए अभी ये डख के पहले गैस बन कर दीजी और ये डख के रखें फिर खाने के लिए रेडी हो जाएगी अब यह हमारी मेति की सबजी रेडी हो चुकिए यह रोटी के साथ आप खा सकते हैं गरमा गरम और अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता हो तो सबस्टाइब करना ना भूले उसके साइड में जो बेल बटन है वह प्रेस किजिए जिससे आपके नेक्स रेसिपी कर नोटिफिक आपके बटन है